नमस्कार, Health 24 में आपका स्वागत है। मैं हूं पल्लवी झा। Health 24 में आज हैरान करने वाले मेडिकल चमत्कार की बात करेंगे। वैज्ञानिकों का वो चमत्कार जिससे कुदरत का निजाम भी बदल जाएगा, यानी मेडिकल की दुनिया में ऐसी नई क्रांति जो पूरी तरह से सफल हुई तो नेत्रहीन भी देख सकेंगे, पैरालिसिस अटैक के शिकार लोग चल सकेंगे और तो और याददाश्त खोने वालों को वापस उनकी याददाश्त मिल जाएगी। दरअसल दुनिया के सबसे अमीर लोगों में शामिल एलॉन मस्क की नई स्टार्टअप कंपनी ने बड़ा चमत्कार करके दिखाया है। जी हां, दुनिया में पहली बार स्टार्टअप कंपनी Neuralink ने इंसानी दिमाग में चिप लगाया है, जिससे ये माना जा रहा है कि अगर ये पूरी तरीके से कामयाब हुआ तो ना सिर्फ नेत्रहीन देखने लगेंगे बल्कि न्यूरो संबंधित बीमारियों में क्रांति आ जाएगी। इस नई क्रांति पर बात करने के लिए हमारे साथ कई डॉक्टर्स के पैनल मौजूद हैं, क्योंकि हर आविष्कार के पीछे रिस्क भी होता है। ऐसे में पूरी जानकारी जरूरी है। आज हमारे साथ जो लोग मौजूद हैं, आइए सबसे पहले उनसे आपका तारुफ करवाते हैं। तो Dr. Kameshwar Prasad हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि देश के जाने माने Neurologist हैं। एम्स में, दिल्ली एम्स में वो एचओडी रहे हैं न्यूरो सर्जरी न्यूरोलॉजी के विभाग में। साथ ही साथ डॉक्टर आशीष चौधरी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जो कि आकाश हॉस्पिटल के एमडी हैं और जाने माने ऑर्थोपेडिक सर्जन भी हैं। इसके साथ डॉक्टर राहुल चौधरी हमारे साथ जुड़ेंगे, जो कि आई सेवन के एमडी हैं और नेत्र रोग जिसके जो समस्याएं होती हैं उनके विशेषज्ञ हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और चूंकि आज जिस टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं वो हम कह रहे हैं कि एक बड़ी क्रांति के तौर पर इसे देखा जाएगा अगर ये सफल हुआ तो। तो सबसे पहले मैं रुख करना चाहूंगी Dr. Kameshwar Prasad, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। और इस जानकारी जिस तरीके से आई है कि ये एक बड़ा आविष्कार होगा, एक बड़ी क्रांति होगी, आपने अपना जो पूरा करियर है उसमें न्यूरो में खास करके आपने बहुत सारे काम किए हैं, बहुत सारे रिसर्च किए हैं। सबसे पहले मैं आपसे समझना चाहूंगी कि इसे कैसे आप लोग देख रहे हैं और क्यों इसे कहा जाए कि ये बड़ी क्रांति के तौर पर देखा जाएगा।
नमस्कार, मैं अभी एम्स से रिटायर होकर फोर्टिस हॉस्पिटल बसंत कुंज में काम करता हूँ। जस्ट आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं। और ऐसे इस विषय पर मैं यह कहना चाहूँगा कि हमारे दिमाग में बिजली के करंट से सारे काम होते हैं। जैसे बिजली के करंट तार के जरिए इधर से उधर ट्रांसमिट होते हैं, जाते हैं, वैसे ही हमारे ब्रेन से मैसेजेस जाते हैं, वो बिजली के करंट के रूप में हमारे सभी अंग प्रत्यंग में जाते हैं और उसी से हम सारा काम करते हैं। इसका जो कंट्रोल एंड कमांड सेंटर है वो ब्रेन है। ब्रेन मैसेज देता है तो हाथ चलता है, ब्रेन मैसेज देता है तो पैर चलता है। ब्रेन के परसेप्शन से ही हम देख पाते हैं, सुन पाते हैं। अभी जो क्रांतिकारी आविष्कार हो रहा है, यद्यपि 1973 से ही इस पर बहुत कुछ काम होना शुरू हो गया है, लेकिन अभी जो चमत्कारिक अन्वेषण है वो यह है कि ब्रेन में चिप लगा करके हम जो सोचते हैं उस सोच के सहारे हम उस करंट से हम रोबोट को या कंप्यूटर के कर्सर को या इवन ड्रोन्स को कंट्रोल कर सकते हैं।
हम्म।
मतलब अभी जो है आप अपने जो सोच रहे हैं उस सोच से आप ड्रोन को कंट्रोल कर लेंगे, कंप्यूटर के कर्सर को कर लेंगे, और अगर रोबोटिक आर्म बना हुआ है तो वो कर लेंगे।
हम्म।
दूसरा जो बहुत बड़ा आविष्कार है वो है कि ब्रेन और हमारे हाथ पैर का कनेक्शन जो है कभी-कभी एक्सीडेंट में कट जाता है, वो कनेक्शन अब हम वायरलेस के जरिए कर सकते हैं।
हम्म।
तो जो पैरालाइज्ड लोग हैं खासकर स्पाइनल कॉर्ड इंजरी से, वो चल सकते हैं, अपने हाथ को यूज कर सकते हैं और हाथ से जो कुछ टच करें वो ब्रेन को फिर वो मैसेज जा सकता है। ये सब चीज़ें पहले नहीं हो पाती थी और अभी जो आविष्कार जो आप कह रहे हैं क्रांतिकारी है, सचमुच क्रांतिकारी है, उसमें यह संभव हो सके।
लेकिन डॉक्टर प्रसाद, मैं आपसे ये समझना चाहूँगी कि न्यूरो की अगर बात की जाए, जिसको हम आम शब्दों में समझाना चाहें तो नर्व की बात हो रही है, सब कुछ ब्रेन और नर्व से कनेक्टेड है। ऐसे में अगर नर्व को कंट्रोल कर लिया जाएगा तो ये क्या हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा बीमारियों में आ, कहीं ना कहीं ये फ़ायदा पहुंचाएगा, सिर्फ नर्व से जुड़ी बीमारियां या फिर बाकी और बीमारियों में भी ये कारगर हो सकता है?
नहीं, बहुत बीमारियों में कारगर हो सकता है। यहाँ तक कि जैसे हमने कहा कि हम जो सोचते हैं या हम जो पढ़ते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, वो सभी का करंट के रूप में एक सर्किट बन करके ब्रेन में रहता है।
हम्म।
अगर ब्रेन को हम रीड करना सीख जाएंगे तो हम अपनी मेमोरी को भी प्रिजर्व कर सकते हैं, जिनकी मेमोरी लॉस हो रही है उसको भी रिवर्स कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें जो संभव नहीं थी वो हो सकती हैं, लेकिन यह सभी अभी संभावनाएं हैं। अभी सबसे इम्पोर्टेंट जो आपने जो इलोन मस्क का एक्सपेरिमेंट देखा है उसमें यह है कि 3000 से ज़्यादा इलेक्ट्रोड्स 4 स्क्वायर सेंटीमीटर एरिया में, मतलब 2 सेंटीमीटर चौड़ा 2 सेंटीमीटर लंबा जितना एरिया होता है उसमें 3000 से ज़्यादा इलेक्ट्रोड वो लगा सकते हैं। वह सभी इलेक्ट्रोड जो है हमारे ब्रेन की एक्टिविटी को रिकॉर्ड कर सकते हैं और स्टिमुलेट भी कर सकते हैं।
हम्म।
ये दोनों तरफ से जो आ, आना और जाना करंट का हो सकता है, ये संभव पहले नहीं था।
हम्म। हम्म।
इलेक्ट्रोड के चलते जब होना शुरू हो जाएगा तो बहुत क्रांतिकारी आविष्कार और भी होंगे, उसमें कई वर्ष लगेंगे, लेकिन हाँ यह पहला कदम है जो बहुत क्रांतिकारी है।
हम्म। जी।